सब्सक्राइब करो लाइफएट टीचिंग को और पेल आइगन को प्रेस करो कम्पूटर की हर जानकारी सबसे पहले पाने के लिए आज हम इस आज चाप्टर नमबर 9 जिसका नाम है Microsoft Excel Basic के भारे में जानेंगे इसमें आपको बहुत सारे क्योशन मिलेंगे जो MS Excel के basic level के होते हैं और इस बुक के सभी चैप्टर की वीडियो आपको लाइफएट टीचिंग पर मिलते रहेगी तो दोस्तों बने रही आप हमारे साथ क्योशन नमबर 1 MS Excel कीस प्रकार का सॉप्टवेर है एंस्वर एप्लिकेशन सप्वेर और स्प्रेटशीट सप्वेर नेक्स्ट क्योशन नमबर 2 MS Excel का extension name क्या है एंस्वर .xlsx नेक्स्ट क्योशन नमबर 3 MS Excel में A1 किसको represent करता है एंस्वर कॉलम A और row 1 को नेक्स्ट क्योशन नमबर 4 MS Excel में किस टैप पर कलिक करने पर बेक्स्टेज व्योशन यो होता है एंस्वर फाइल टैपर नेक्स्ट क्योशन नमबर 5 MS Excel में रो और कॉलम की संख्या करमिश्य होती है एंस्वर 10,5,156 और 256 पर दोस्तों जो वर्तमान के अंदर है आप खुद चिलाके देख लेना MS Excel दोहर 10 को उसमें आप चेक कर सकते हो उसके अंदर रो तो 10,5,156 दे रखियें बट कॉलम 16,384 है तो दोस्तों आप इसका खास तोर पर ध्यान रखें Next Question No.6 MS Excel में बार में कॉलम और पंदरवी रो को केसे रिपर्जेंट करते है Answer L15 के द्वारा Next Question No.7 MS Excel में सेल का इड्रस कहा श्यो होता है Answer Name Box में Next Question No.8 MS Excel में डिफॉल्ट रूप से कितनी सीट होती है Answer 3 Next Question No.9 MS Excel में बनने वाली फाइल को कैती है Answer Spreadsheet File Next Question No.10 MS Excel में फंक्शन इंसर्ट करने की शॉटकट की क्या है Answer Shift प्लस F3 Next Question No.11 MS Excel में टेबल को फिल्टर करने की शॉटकट की क्या है Answer Ctrl Shift प्लस L Next Question No.12 MS Excel में दो या दो से अधिक साल को एक साथ जोडने को क्या का जाता है Answer Merge Cell Next Question No.13 MS Excel में पिवोट टेबल का यूज किया जाता है Answer Data को छोटे से छोटे रूप में देखने के लिए Next Question No.14 MS Excel में नई वर्कशिट इंसर्ट करने की शॉटकट की बताईए Answer Shift प्लस F11 Next Question No.15 MS Excel शॉट्टिंग और फिल्टर का अर्थ क्या होता है Answer All of These यानकि दोस्तों Ascending Order, Descending Order और Conditions लगा कर जमाना Next Question No.16 MS Excel में फॉर्मला किस से स्टार्ट होता है Answer Equal C Next Question No.17 MS Excel में निमन में से कौन सा फॉर्मला सही है Answer D और दोस्तों यहाँ पे दो फॉर्मला सही है एक तो C और यह D यह दोनों सही है आप इन दोनों को द्राण से देख लीजिए Next Question No.18 MS Excel में Equal SQRT का मतलब होता है Answer X का वर्मोल Next Question No.19 MS Excel में इस साल में लिखी गई नंबर का डिफॉल्ट एलाइनमेंट क्या होता है Answer Right Next Question No.20 MS Excel में Average क्या है Answer Function Next Question No.21 MS Excel में कौन सी शॉर्ट कुर्ट की का यूज Selected Cell में चार्ट बनाने के रिए किया जाता है Answer F11 का Next Question No.22 MS Excel में एक सप्राइड सीट में होते है Answer Row and Column Next Question No.23 MS Excel में आप Cell को किस के द्वारा एक्टिवेट कर सकते है Answer Arrow की के द्वारा और दूस्तों माउस से क्लिक करके भी आप Cell को एक्टिवेट कर सकते हो Next Question No.24 MS Excel में Macro की शॉर्ट कुर्ट की होती है Answer Add or F8 Next Question No.25 MS Excel में कौन्सी डिफॉल्ट पेज ओरेंटेशन सेटिंग होती है Answer Portrait Next Question No.26 MS Excel में किसी साल की वैल्यू में चेंजर्ज करने के लिए कौन्सी शॉर्ट की का यूज किया जाता है Answer F2 का Next Question No.27 MS Excel में सीट कर डिफॉल्ट विउ क्या होता है Answer Normal Next Question No.28 MS Excel में कॉल्म की डिफॉल्ट वेट कितनी होती है Answer 8.43 पोइंट्स के इंदर Next Question No.29 MS Excel में किसी भी न्यूज फाइल का डिफॉल्ट नेम क्या होता है Answer Book 1 Next Question No.30 X123, X127, X1210 फाइल का एक्स्टेंशन नेम क्रमश्य है Answer XLS, XLS और XLSX Next Question No.31 एक फॉर्मला बनाने के लिए आप किसका यूज कर सकती है Answer Cell संद्रब का नहीं, बलकि Cell value का Next Question No.32 जब आप एक फॉर्मला कोपी करते हैं, तो क्या होता है? Answer XLS फॉर्मला के मोल प्रती मिटा देता है Next Question No.33 यदि एक सुत्र का प्रिणाम एक साल में पर्दसित करने के लिए बहुत बड़ा है, तो उस साल में प्रिणाम के बज़ाए क्या दिखाई देता है? Answer Has, Has Next Question No.34 कौन सा फंक्शन टेक्स्ट के शुरुआत और अंत में स्तितरी किसान को मिटाता है? Answer Trim Next Question No.35 And Last Question कौन सा फंक्शन टेक्स्ट स्ट्रिंग की लंबाई बताता है? Answer Lam आपको इस लाइजन के कितने क्यूशन्स आते हैं मुझे जरूर बताना आपका एक महत्तपुन लाइक मेरी आत्मा को त्रिप्त करेगा और यह वीडियो अपने उस फ्रेंड को जुरूर शेर करना जिसे आप RCA टीम फुल माक्स के साथ पास होता देखना चाहते हो अगर आपके आत्मा भी प्यासे एक अंप्यूटर ग्यान की तो लाइफ आइज टीचिंग को सब्सक्राइब करो और उस बैल वाले आइकून को दपा दो अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो नहीं किया झाले घर आपके इंस्टाग्राब